Hey everyone, welcome back to Poonam Pahadi channel. और आज का वीडियो भी बाकी वीडियोस की तरह काफ़ी ख़ास है, क्योंकि आज हम दो डिशेज़ एक साथ बनाएंगे, क्योंकि 18 से 20 लोगों का मैं आज डिनर तैयार कर रही हूँ और उसके लिए matarpaneer बनाएंगे और rajma बनाएंगे, और जिसमें बहुत कम मैं मसाले यूज़ कर रही हूँ, बहुत कम ऑयल यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी टेस्टी भी बना है। तो इसके लिए मैंने rajma को रात में भिगोया था। ये किडनी rajma है जो बहुत टेस्टी बनती है। 800 ग्राम के करीब rajma है और इसमें 200 ग्राम के करीब उड़द मैंने ऐड की है, ताकि हमारी जो दाल है वो काफ़ी गाढ़ी बने। और अब जब इसको अच्छे से धोने के बाद इसमें हम जब इसको बॉईल करेंगे उसके साथ कुछ इसमें हम मसाले डालेंगे, जैसे हल्दी पाउडर और सॉल्ट मैंने ऐड किया है। और ये मैंने इसमें डाले हैं तेज़ पत्ते, तीन चार के करीब आपने डालने हैं। ये दो बड़ी इलायची है और बाकी इसमें मैंने वाटर ऐड कर दिया है बॉईल करने के लिए। तो ये हमारी बॉईल हो चुकी है rajma और बहुत अच्छी बॉईल हुई है, मतलब इतना खिली खिली सी हो गई है काफ़ी। तो इसको हमने जो इसमें लीव्स हैं इसको हम निकाल सकते हैं अब, जो भी इसमें मसाले हमने कुछ डाले थे तो इनको हम निकाल सकते हैं। तो इसको करछी से ही थोड़ा हमने मैश करना है। और इसके लिए जो तड़के के लिए हमें चाहिए, ये प्याज मैंने लिए हैं और जिनको मैंने रफली चॉप कर दिया है, बाकी हमने टमाटर लिए हैं। और जो दूसरी हमारी डिश बनेगी वो पनीर है, मैंने क्यूब्स में कट कर दिया है और ये बाकी मटर है। पनीर हमारा एक केजी के करीब है और दो ढाई सौ ग्राम हमारे मटर होंगे। तो अब इसमें जो है हमारा, हम सिर्फ टमाटर यूज़ करेंगे matarpaneer में, क्योंकि हम इसमें सुहाना शाही पनीर मिक्स यूज़ करेंगे, तो हमें इसमें सिर्फ टमाटर प्योरे की ज़रूरत होती है, बाकी हमें प्याज की ज़रूरत नहीं है और मसाले की भी ज़रूरत नहीं है। तो पहले rajma बना लेते हैं। ऑयल यहाँ मेरा गर्म हो चुका है, उसमें मैंने जीरा डाल दिया है और ये दालचीनी का टुकड़ा गया। ये इसमें मैंने चक्र फूल डाले हैं, तोड़ के डाले हैं, एक डेढ़ के करीब होंगे। और ये खड़ी लाल मिर्च है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि टमाटर प्योरे में भी हम आ, कुछ मैं हरी मिर्च डालूँगी। तो बस इसको थोड़ा हम फ्राई कर लेते हैं। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ अनियन को हमने पीस लिया था, तो जो सारे प्याज थे वो इसमें हम rajma में यूज़ करेंगे। तो अब प्योरे में हमारी आसानी हो जाती है, हमें प्याज को बारीक काटने की ज़रूरत नहीं रहती है, तो यहाँ हमारा काफ़ी टाइम बच जाता है। पर ये यहाँ पे पकने में टाइम लेगा, तो इस बीच आप और जो आपके बाकी बचे हुए काम हैं वो आप कर सकते हो। इसको आप लो फ्लेम पे रख के। अब इसकी जो पहचान है, जब इसमें ऑयल ये छोड़ना शुरू कर देगा तो आपका ये पक चुका है इसमें अनियन। तो ये इसमें हमने डाला है टमाटर प्योरे।
तो इसकी जो आप, आपको अगर ये ना समझ आए कि पका है, कब पकेगा, तो आप वहीं से समझ जाना। अब ये इसके साथ ही सॉल्ट जाएगा जब आपका टमाटर प्योरे गए, ताकि ये पक जाए जल्दी। ये फिर अपना देखो ऑयल छोड़ना शुरू करता है। वैसे हमने इसमें बहुत कम ऑयल डाला है। ये जिंजर गार्लिक का पेस्ट है, ये हमें टमाटर से पहले डालना था बट मैं भूल गई थी। तो अभी भी ये वैसे इसमें भुन जाएगा। आप जब भी डालें तो आप टमाटर प्योरे से पहले इसको डालें। तो इसकी भी सेम वही पहचान है हमारी। थोड़ी देर बाद ये देखो ऑयल इसने छोड़ना शुरू कर दिया, जबकि हमने बहुत कम ऑयल यूज़ किया है। इतने जनों का खाना बन रहा है फिर भी बहुत कम ऑयल यूज़ किया है, पर ट्रस्ट में बहुत टेस्टी बना था और बहुत अच्छा फ्लेवर आया था, क्योंकि इसमें जो बॉयल करते हुए हम मसाले डालते हैं उसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे ये मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और कश्मीरी रेड मिर्च का पाउडर है और इसके साथ धनिया पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसको भी थोड़ी देर हम पकने देंगे। और ये डाल रही हूँ मैं कसूरी मेथी, इसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पे भी जब आपको लगे कि पक चुका है हमारा सारा मसाला तैयार है, तो इसमें यहाँ पे मैं थोड़ा सा वाटर ऐड कर दूँगी ताकि मसाले का सारा फ्लेवर हमारे इस तड़के में आ जाए। तो बस थोड़ी देर बाद ये भी हमारा पक चुका है। अब इसमें rajma जाएगी। अब आप देख रहे होंगे कि ये जो पैन है हमारा बहुत छोटा सा है, इतने जनों का खाना इसमें, तो ये सिर्फ मैं तड़के के लिए यूज़ कर रही हूँ ताकि हमारा आसानी से तड़का लग जाए। बड़ा हमारा कंटेनर रहेगा तो हमें तड़का लगाने में आसानी नहीं रहती फिर। तो अब मैं कंटेनर बड़ा ले रही हूँ और ये सारी चीज़ें हम इसमें कन्वर्ट कर देंगे। तो ये सिर्फ हमारा तड़के के लिए थी कढ़ाई। तो अब इसमें सारी rajma उस कढ़ाई से होके मैं इसमें डालूँगी ताकि कढ़ाई से हमारा सारा मसाला भी आ जाए इसमें। और अब सारी rajma इसमें डाल देंगे हम। तो ये मैं सारी rajma इसमें ऐड कर चुकी हूँ और काफ़ी बड़ा कंटेनर है ये। उसके बाद भी देखो कितनी गाढ़ी है हमारी दाल। तो इसका मुझे सबसे अच्छा यही लगता है किडनी rajma की कि गाढ़ी बहुत बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। तो इसमें आप टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट ऐड करते रहे। पहले हमने कम ही डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है, तो उस हिसाब से आप इसका सॉल्ट भी चेक करते रहें। तो इसको हम पाँच से दस मिनट अच्छे से उबलने देंगे और इसको गार्निश करेंगे हम हरे धनिए के साथ। थोड़ी देर और पकने देंगे और फिर बाद में आप फ्लेम को ऑफ़ कर सकते हैं। rajma हमारी रेडी है, बाद में ही गाढ़ी हो जाएगी।
अब चलते हैं हमारी सेकंड डिश की तरफ़, जो है पनीर, matarpaneer. तो इस पनीर को हम क्यूब्स क्यूब्स में कट कर लेंगे। और ये जो मटर है, इनको हमने थोड़ा सा बॉईल करना है ताकि कच्चे ना रहें ये। तो यहाँ पे हल्का एक सीटी से मैंने बॉईल कर दिया है। और जो हमारा मसाला था, उसका हम दूध में पेस्ट बना लेंगे। इसमें हमने दूध मिक्स करना है और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेना है। और यहाँ पे हमारा ऑयल गर्म हो चुका है और हमने बना दी है बाकी टमाटर की प्योरे। और अब सीधा हमारी प्योरे जाएगी इसमें ऑयल में, कढ़ाई में। तो मैं ये इसमें डाल चुकी हूँ और अभी इसमें भी टाइम लगता है पकने में। जैसे मैंने आपको बताया कि आप बीच बीच में दूसरा काम कर सकते हैं इसको लो फ्लेम पे रख के। तो इस कम से कम आठ दस मिनट के बाद मैं ये आपको दिखा रही हूँ। तो थोड़ा सा पक चुकी है तो इसमें मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। टमाटर जब भी जाते हैं तो सॉल्ट उसके साथ जाएगा तो वो जल्दी पक जाते हैं। तो मैंने सॉल्ट भी ऐड कर दिया इसमें। तो अभी मेरे को शायद दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं तो काफ़ी हद तक मुझे लग रहा है कि पक गई है हमारी प्योरे इसमें। तो अब और कुछ इसमें मसाले डाल लेते हैं, पर इससे पहले हमारा इसमें जाएगा जो हमने पेस्ट बनाया था शाही पनीर मिक्स का जो, तो उसको सीधा इसमें डालेंगे क्योंकि इसमें सारे मसाले हैं हमारे, एक्स्ट्रा हमें मसाले की ज़रूरत है ही नहीं इसमें, क्योंकि इसी में सारे मसाले आ जाते हैं। बस प्योरे में हमने ये मसाला डाल देना है और इसको भी थोड़ी देर पकने देंगे, तीन से चार मिनट पकने देंगे इसको। जब आप इसको दूध के साथ मिक्स करते हैं तो इसमें आ, बिल्कुल भी गांठें नहीं रहनी चाहिए, अच्छे से इसका पेस्ट बना लेना है। और यहाँ पे इसी को धो के मैं थोड़ा सा इसमें वाटर ऐड कर रही हूँ। तो हमारी यहाँ पे ग्रेवी तैयार हो चुकी है matarpaneer के लिए। तो अभी तो इसमें और भी पानी डालेंगे हम, क्योंकि अभी matarpaneer को भी पकना है, पनीर भी कच्चा है अभी तो। तो तब काफ़ी हद तक ये गाढ़ा हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा और मैंने इसमें वाटर ऐड किया था। और अब हमारे जाएंगे पनीर के क्यूब्स इसमें और इसको पाँच से दस मिनट अभी हमने पकाना है। अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और इसी के साथ इसमें डालेंगे हम मटर। और बाकी आपने टेस्ट करके इसमें थोड़ा सॉल्ट भी ऐड करना है, क्योंकि इसमें जो ये मसाला मिक्स होता है इसका हल्का फ्लेवर मीठा सा होता है। तो आप उस हिसाब से देखें, थोड़ा इसको कवर करके पका लेते हैं। यहाँ मेरे को आठ से दस मिनट हो गए हैं और थोड़ी देर और पकाएंगे हम और साथ के साथ इसमें अब जाएगी हमारी मलाई। ये घर की मलाई है, थोड़ा सा मिक्सी में मैंने चला लिया था और ये मलाई होगी कम से कम ढाई सौ ग्राम के करीब। तो ये हमारा क्रीम का काम करेगी, थोड़ा सा मिक्सी में चला के। तो इसमें घर के ही इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज़ किए हैं और बहुत टेस्टी बने हैं। बाहर होटल रेस्टोरेंट वाला बिल्कुल टेस्ट आया है। तो बाहर से तो आपको काफ़ी महंगा पड़ जाएगा, तो आप ऐसे घर पे बना सकते हैं। तो यहाँ लगभग हमारा matarpaneer तैयार हो चुका है और गार्निश करेंगे हम इसको कसूरी मेथी के साथ। तो आपके घर में जब भी ज़्यादा गेस्ट आए तो आप ऐसे ट्राई कर सकते हैं। Thanks for watching.